Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आया हूँ, देखिए बात करने वाले हैं बहुत important topic long term investment की। जब भी हम बात करते हैं Secret Base की बात करेंगे आज की डेट में। अब आप कहोगे यार ये Secret Base कौन सा है, समझेंगे अच्छे से डिटेल में। और आपके सामने एक फाइटर प्लेन रखा गया है, ये इसलिए रखा गया है ताकि बहुत सारे कंट्रीज़ के अलग-अलग जगह पे Secret Bases होते हैं। और मैं ऐसा कहूँगा कि अपनी कंट्री के अंदर भी ऐसी लोकेशन होती हैं, अनडिस्क्लोज लोकेशन, चाहे वो अंडरग्राउंड हो, चाहे वो ऐसे हिडन एयर बेसेस हों, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो स्ट्रेटजिक लोकेशन होता है। उसी तरीके से एक एग्जांपल हम जैसे मार्केट में बात कर रहे हैं कि भाई Secret Base की, वो भी आपकी एक बहुत ही स्ट्रैटेजी बेसिस पर बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो बेस है, उसको समझते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। अब सीधे आपको लेके चलते हैं स्टॉक की तरफ, चार्ट की तरफ। देखिए जब भी हम बात करते हैं चार्ट्स, चार्ट्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और इन चार्ट्स के माध्यम से आप बहुत कुछ देखते हो, सीखते हो। लेकिन अब जरा देखना इस पार्ट को और समझने की कोशिश करना। स्टॉक कौन सा है, इसका नाम है मान इंडस्ट्रीज। चार्ट टाइम फ्रेम कौन सा है, वीकली। देखिए आपको हम बार-बार एक कॉन्सेप्ट कई बार आपको बताते हैं, आपको ऐसे स्विच ऑन नहीं करते कि इससे इससे इस पे जाना है, इस पे जाना है, इस पे जाना है। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव की जब भी हम बात करते हैं तो वीकली टाइम फ्रेम हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, डेली टाइम फ्रेम में साइकिल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। बस एक चीज, और मार्केट में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि एक चीज को आप पकड़ लो, टाइम फ्रेम अलग-अलग आप देख सकते हो, लेकिन एक चीज को आप पकड़ लो उसके बाद, क्योंकि अब क्या है, अब जो रोल, अब जो गेम है वो पेशेंस का हो जाएगा। क्योंकि अब आपको पता है कि एक आपने पकड़ लेना है, उसमें अगर स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो निकल जाना है, टारगेट हिट हो जाए तो निकल जाना है, बस उसको पकड़ के रखना है। क्योंकि बहुत सारी चीजें मार्केट में है, हजार चीजें हैं, बस आपको एक कोई भी, कोई भी एक चीज आप पकड़ लीजिए और उसको फॉलो करते रहिए। अगर उसका आपने, मैं कहूँगा, बैक टेस्टिंग की है, चीज़ें देखी है, समझी है, सब कुछ अच्छा उसके अंदर आपको दिख रहा है कि हाँ seventy, eighty percent, sixty, sixty five percent भी सही है, तब भी वो आपको आपकी नैया पार लगा देगा। अब हम क्या करते हैं, वीकली पे बेस की बात करते हैं। यही तो हम Secret Base के बारे में बात कर रहे हैं। ये जब आप बेस को देखोगे बार बार आप देखिए क्लियर कट रिजेक्शन हो रहा है बेस से, ठीक है, ये देख रहे हो रिजेक्शन हो रहा है ट्रेंड लाइन, और ये बेस बन रहा है। वीकली पे 200 SMA का बेस, और अगर जैसी ये पार होता है, देखिए आप देख रहे हो ना, ये बार बार इन एरिया से रिजेक्शन हो रहा है। अब यहाँ जाके कंसोलिडेशन के साथ रिजेक्शन हुआ, फिर ब्रेकआउट हुआ, फिर कंसोलिडेशन हुआ। अब ये लेवल कौन सा है, 90 का, देख रहे हो। अब यहाँ पे यहाँ पे आपने देख लिया, अब एक्शन कैसे लेना है? तो एक्शन तो हम देखते ही हैं, क्या लेते हैं जब बड़े टाइम फ्रेम पे इस तरीके की सिचुएशन आती है, डेली टाइम फ्रेम पे, यहाँ पे हम देखेंगे क्या साइकिल स्टार्टेड है, क्या पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है। देखिए वीकली पे तो बहुत ही बेहतरीन, देखिए MACD, RSI amazing, volume गायब था, वॉल्यूम भी बनना स्टार्ट हो गया, तो ये 90 का लेवल। और सबसे अब अब इंपॉर्टेंट पार्ट, अब मैं सबसे पहले आपको डेली टाइम फ्रेम पे लिखाऊंगा, उससे पहले मान इंडस्ट्रीज का आप डेटा देख लीजिए। 251 का प्राइस है, 1500 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। लेकिन हम कोई भी स्टॉक जो भी आपके सामने लेके आते हैं लर्निंग बेसिस पे, आपको कहते हैं ना कि भाई लर्निंग हमारी प्रायोरिटी है, लर्निंग कोई टिप या रिकमेंडेशन कुछ नहीं, लर्निंग को प्रायोरिटी रखना, डिसीजन मेकिंग, और उसके लिए हम आपसे कहते हैं बार बार कि प्रैक्टिस जरूर किया कीजिए, प्रैक्टिस आपको बेहतरीन बनाएगी। और प्रैक्टिस के लिए the regular exercise, weekend exercise, ये बहुत important. Stock scanning filtering already आपको यहाँ पे शेयर कर रखा है प्राइस एक्शन सीरीज में, आप इनको देख सकते हो, यहाँ से समझ के सीख सकते हो। और चलते हैं फिर से चार्ट की तरफ। देखिए तो चार्ट पे हम आपको लेके जा रहे हैं, ये देखिए अब आप चार्ट पे, और चार्ट पे जब आप देख रहे हो क्लियरली देख रहे हो इस पार्ट को, अब यही चीज, यही देखिए अभी मैंने सामने आपके सामने निफ्टी का एक चार्ट ओपन हुआ था, और यही एक ही चीज को हम देखिए बार बार हर जगह पे यूज करते हैं, चाहे आप डेली टाइम फ्रेम को देखो, वीकली टाइम फ्रेम को देखो, यहाँ पे बियरिश साइकिल स्टार्ट हुई, बुलिश साइकिल स्टार्ट हुई, है 5 मिनट का चार्ट है, आप देख रहे हो ना, 5 मिनट का चार्ट है और कहाँ से कहाँ गया, उसी तरीके से बियरिश साइकिल में यही सारी चीजें हम यूज करते हैं अलग अलग सिचुएशन में। अब देखिए अभी हम बात कर रहे हैं यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम की, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम की, तो मैं पहले आपको डेली टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा। बड़े छोटे टाइम फ्रेम के बाद डेली वो इंट्राडे के लिए होती है, ठीक है। बड़े टाइम फ्रेम जब आपके पास थोड़ा सा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से सोच रहा है, बड़ा टाइम फ्रेम। अब यहाँ पे देखिए साइकिल की स्टार्टिंग हो रही, कितना टाइम आपको मिल रहा है, देखिए ढेर सारा टाइम आपके पास है, अपॉर्चुनिटी तैयार जब हो रही है, ये ढेर सारा टाइम मतलब ये 95 का लेवल और ये 90 85 किसी भी जोन में आपके लिए एंट्री की तैयार हो रही है। स्टॉप लॉस आपके पास बैठा हुआ है, ये देख रहे हो ना, तो ये आपके पास आपका रिस्क हो गया, ये आपका एंट्री जोन हो गया, और आप टारगेट के बारे में बात करते हैं। तो फिर से चलते हैं वीकली टाइम फ्रेम पे, टारगेट के बारे में बात करते हैं। ये जो Secret Base हम आपको कह रहे हैं ना, ये बहुत बहुत मजेदार, बहुत सारे स्टॉक्स में जब भी ये देखने को मिलता है, हम आपके लिए एक वीडियो जरूर क्रिएट करते हैं कि हाँ भाई बेस बनने को तैयार हो रहा है, अपॉर्चुनिटी तैयार हो रही है, मजा आने वाला है और रैली आने वाली है। तो ये देखिए, अब ध्यान देना इसको, इस पार्ट को ध्यान देना और पुराने हाइज को देखेंगे। देखिए लिक्विडिटी एरिया में आपको क्यों कहता हूँ बार बार, ये पार्ट है हमारे पास और ये जोन है, ये दो जोन जो है हमारे लिए, जब यहाँ से आप यहाँ पे अगर मैं एंट्री ले रहा हूँ तो ये मेरे लिए क्या होगा, ये जोन और इसके बीच का जोन मेरे लिए टारगेट जोन होगा। और यहाँ से अब आगे की रैली के लिए मैं यहाँ पे कंसोलिडेशन का क्या करूंगा, इंतजार, कि यहाँ पे कंसोलिडेशन है क्योंकि यहाँ पे हैंड्स एक्सचेंज होंगे, तो तब आगे की रैली का इंतजार होगा। अब इसको देखते हैं, अब यहाँ तक पहुंचना मतलब कि ये लेवल कौन सा, आप देखिए 142 से लेके सीधे मतलब 145 से 155 की रेंज ही है, 145 से 155 की रेंज। जब इस कंसोलिडेशन में आप देखोगे अब आप देखोगे टारगेट मिनिमम 60% और टॉप गया आपका सेवेंटी टू सेवेंटी परसेंट मान के चलिए, 60 से 70% के सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट का जोन आपका इसने पहले हिट कर दिया। कितना अच्छा था, है कि नहीं? कंसोलिडेशन वॉल्यूम। अब कंसोलिडेशन अगला आया, फिर चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे। पहला तो मूव आपने देख लिया, अब आप देखोगे डेली टाइम फ्रेम पे तो दूरी बढ़ गई है, क्या इसको मैं इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर सकता हूं ये वाली? और स्विंग्स भी आपको देख रहे हो काफी ऊपर नीचे उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। अब जब डेली टाइम फ्रेम पे दूरी बन गई, अब ये ब्रेकआउट का लेवल है, लेकिन जब हम बड़े टाइम फ्रेम वाइज जाते हैं तो मैं आपको बार-बार एक ही चीज कहता हूं कि सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी जो तैयार हो रही है, क्योंकि हमने देखा यहाँ पे हमारा ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो रहा था, यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिला, तो सबसे बेहतरीन अपॉर्चुनिटी यहाँ पे होगी क्योंकि ये टू हंड्रेड एस एम ए के साइकिल के स्टार्टिंग में है। लेकिन अगर आप ब्रेकआउट प्ले कर रहे हो, सबसे पहले मैं तो बार-बार आपको कहता हूं कि ब्रेकआउट वाली चीजें अवॉइड की जाए तो बहुत ही बढ़िया, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि नहीं ये ब्रेकआउट आ रहा है, ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन है, फिर भी प्ले करेंगे, तो हम इसको और छोटे टाइम फ्रेम पे लेके जाएंगे, वहां पे समझेंगे कैसे बियरिश साइकिल बनी फिर बुलिश साइकिल बनी। आप समझो इस पार्ट को। तो हम यहाँ पे एटलीस्ट आवरली में बियरिश साइकिल का इंतजार करेंगे, फिर बुलिश साइकिल का इंतजार करेंगे, तो हमारे पास स्टॉप लॉस होगा। तो आप देख रहे हो यहाँ पे रैली के बाद ये बियरिश साइकिल बनी, वापस बुलिश साइकिल बनी, बुलिश साइकिल बनते ही देखिए करेक्शन आया बढ़िया वाला, तो मेरे पास क्या आ गया, स्टॉप लॉस आ गया, वही डेली वाली सिचुएशन। अब जोन कहीं पे भी आ, चाहे आपने यहाँ एंट्री किया, यहाँ पे तो आपका स्टॉप लॉस थोड़ा दूर हो जाएगा आवरली के बेसिस पे। अब आपको रिस्क, रिस्क के बारे में पता लग गया कि भाई मेरा जो है अगर मैं एंट्री ले रहा हूँ यहाँ पे डेढ़ सौ के लेवल पे, तो मेरा वन ट्वेंटी फाइव के आसपास या वन थर्टी के आसपास स्टॉप लॉस बैठ रहा है। अब आप समझे इस पार्ट को, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि डेली टाइम फ्रेम पे दूरी है, तो हम क्या इंतजार कर रहे हैं, आवरली पे बियरिश साइकिल का और वापस बुलिश साइकिल बनने का। तो जैसी बनी और हमने कहा वाह अपॉर्चुनिटी तैयार, मजे आ गए। तो क्या है ये, ये जस्ट इंपल्स करेक्शन का फॉर्मेशन है, लेकिन हमारा जो, जो प्लान है वो कैसे हुआ, वीकली के बेस पे। तो ध्यान देना, कभी भी किसी स्टॉक में वीकली पे बेस बन रहा हो तो उस स्टॉक को रडार में रख लेना। अब अगर इंतजार करना है वहां पे किसी चीज का तो डेली पे साइकिल बनने का। यहाँ पे ट्रेंड अगर आप देखोगे इस तरीके से आपको कोई भी ट्रेंड आपको देखने को मिलेगा, इन पीक्स को टच करते हुए मैंने maximum peak point area cover किया है। इस ट्रेंड लाइन में ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट के साथ कंसोलिडेशन देखने को मिला या पुल बैक देखने को मिला, लेकिन ये हमारे two hundred S M A daily के पास है, वीकली के पास है। तो सबसे बेहतरीन अपॉर्चुनिटी यहाँ पे तैयार होती है with the first target of जो रिसेंट हाई है। देख रहे हो इस पार्ट को। तो ये छोटी छोटी चीजें जरूर है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, हैं, लेकिन मैं आपको कहूंगा ये Secret Base आपको समझ में जरूर आएगा। तो चलिए वाइंड अप करता हूं वीडियो को। आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। और कई बार इस तरीके से अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती है तो इंतजार, इंतजार सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, और मार्केट में पेशेंस ही आपको बिल्कुल आपके टारगेट की तरफ लेके जाता है। एंड आपका रिस्क मैनेजमेंट क्या है, जो बिल्कुल अगर मैं यहाँ पे एंट्री कर रहा हूँ, मेरा स्टॉप लॉस तैयार है तो तैयार, अगर हिट होता है, इससे नीचे का क्लोज देता है तो मुझे निकलना ही निकलना है। ये ठान के रख लीजिए और मान के रख लीजिए और इसको फॉलो भी करना है। And thank you, thank you for watching the video. Share कीजिए, लाइक कीजिए और प्राइस एक्शन सीखते रहिए। प्रैक्टिस जरूर कीजिए। प्रैक्टिस के लिए ऑलरेडी आपके सामने पूरे एक्सरसाइजेज शेयर्ड हैं, प्रैक्टिस कीजिए।